नमस्कार, तो जो भी candidate security assistant, IB security assistant का जो फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, उनके मन में बहुत सारे डाउट्स हैं और उस डाउट्स को क्लियर करने के लिए मैंने MHA, Ministry of Home Affairs, जहाँ से अपने फॉर्म अप्लाई किया हुआ है, उसी वेबसाइट से मैंने ये पीडीएफ को डाउनलोड किया हुआ है, जिसमें बहुत सारे जो आपके डाउट्स हैं, जो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं, वो उसके आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ठीक है, तो हम कुछ कुछ मेन पॉइंट्स हैं जिस पे हम चर्चा करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आप जो फॉर्म आप अप्लाई कर चुके हैं, फॉर्म सबमिट कर चुके हैं, तो क्या आप अपना एग्ज़ाम सेंटर फिर से आप चेंज कर सकते हैं या नहीं। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन होगा कि whether the whether the change of centre for exam for written examination is allowed after the submission of application, यानी कि एग्ज़ाम सेंटर है जो है वो आप सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन के बाद चेंज कर सकते हो या नहीं। तो यहाँ पे आपको आंसर मिल जाएगा नो, आप अपना एग्ज़ाम सेंटर अब चेंज नहीं कर सकते हैं। फॉर्म अप्लाई करते टाइम जो आपने एग्ज़ाम सेंटर दिया हुआ है वही आपका रहेगा। ठीक है, और साथ में एक यहाँ पे आपका सवाल हो सकता है whether OBC certificate in the state government proforma allowed, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट के फॉर्म में रहेगा या सेंट्रल गवर्नमेंट के। तो यहाँ पे देख लीजिए, सीधा सीधा लिखा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। ठीक है, गवर्नमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, जो भी एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया रहेगा वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के फॉर्म में रहेगा। ठीक है, और अगला जो है वो हमारा होगा निगेटिव मार्किंग का। ठीक है, तो is there any negative marking, ये आपका सवाल है और यहाँ पे आपका नीचे उन्होंने जवाब दिया हुआ है कि there is negative marking in tier one for every incorrect answer one by four, यानी कि एक सवाल गलत होगा तो आपका वन बाई फोर जो है आपका मार्क्स जो है वो निगेटिव मार्किंग में जाएगा। Mark would be deducted. There is no negative marking in tier two. Tier two में आपका कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगा। ठीक है, और वैसे भी टीयर वन जो है वो आपका क्वालिफाइंग है, उसके मार्क्स से आपके मेरिट पे कोई असर नहीं पड़ने वाला है, लेकिन वो क्वालिफाई करना ज़रूरी है, तभी आप जाकर के टीयर टू दोगे या इंटरव्यू दोगे। और अगला जो है, जो मेन है वो हमारा यहाँ पे है चौबीस number, what if a candidate has furnished incorrect information in the online application. अगर आपने गलत इन्फॉर्मेशन फिल कर दिया है गलती से और अपने अपना आप, आपने अपना जो फॉर्म है, एप्लीकेशन फॉर्म है, वो सबमिट कर दिया है, तो आगे क्या होगा। तो साफ साफ इन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है कि अगर date of birth date of birth या नाम आपने इनकरेक्ट उसमें डाला हुआ है फॉर्म अप्लाई करते टाइम, तो आपको फिर से फिर से आपको अफ्रेश, आप देख लीजिए पहले ही लिखा हुआ है अफ्रेश, ठीक है, अफ्रेश आपको जो है दूसरा एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा। इसका भी एक आप लोगों को यहाँ पे दिया गया है, इसका भी एक सोल्यूशन दिया गया है कि अगर आप नहीं फिल कर पाते हैं, उसी एप्लीकेशन पे आप एग्ज़ाम दे देते हैं, तो आप टीयर वन का एग्ज़ाम दे दिए और टीयर टू भी एग्ज़ाम दे दिए, तो जब आप इंटरव्यू में जाइएगा तो इंटरव्यू के टाइम में इंटरव्यू के टाइम में आप आ, आपका जो क्राइटेरिया है वो देखा जाएगा कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ है, जो रेंज दिया गया है कि डेट ऑफ बर्थ मान लीजिए जितना भी हो इक्कीस से सत्ताईस, ठीक है, तो इसके बीच में लाई कर रहा है या नहीं। अगर आपका डेट, आपका जो एज है वो इस फॉर्म के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा है तो आपको इंटरव्यू से ही आपको निकाल दिया जाएगा। अगर आपने गलत डेट ऑफ बर्थ भी फिल किया है या नेम फिल किया है और इंटरव्यू के टाइम में जब आपका डॉक्यूमेंट्स देखा जाएगा, अगर उस टाइम करेक्ट पाया जाता है तो आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। अगर आप फिर से भी फॉर्म अप्लाई नहीं करते हैं, अगर आपको लगता है कि जो हमारा जो एज है वो इस फॉर्म के अकॉर्डिंग है, हमारा नाम सही है, तो आप इंटरव्यू के टाइम में भी जा कर के आप चेंज करवा सकते हो। इसके लिए कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। और in case there is minor correction like address, name misspelled etc, there is no need to apply again. यहाँ पे दिया हुआ है कि अगर नाम में कुछ गलती होता है या एड्रेस में कोई गलती होता है तो आपको फिर से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। In the case candidate is shortlisted for interview, he she can give intimation for relevant correction at that time. आपको उसी टाइम इंटरव्यू के टाइम में आपको टाइम दिया जाएगा उसको सुधार लेने के लिए, आप वहीं पे सुधार सकते हैं, ठीक है। तो मेनली दिक्कत होता है डेट ऑफ बर्थ, और डेट ऑफ बर्थ को लेकर के ही मेन दिक्कत इसलिए होता है क्योंकि वो एज क्राइटेरिया देखना होता है कि आपका एज कितना है, उस फॉर्म के अकॉर्डिंग है या नहीं है। तो आप दोबारा फॉर्म फिल मत करिए अगर आपको लगता है कि हाँ मेरी जो एज है वो इस फॉर्म के अकॉर्डिंग है, इनकी जो एलिजिबिलिटी है उसके अकॉर्डिंग है, तो आप इंटरव्यू के टाइम उनको बता सकते हैं, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।